Good morning students, मैं कीरती परोहा, Class 10 General English की Class में आपका बहुत स्वागत करती हूँ और बच्चो, जैसा कि हमारे इस समय में, इस सत्र में, 2021 के सत्र में, नए ब्लूप्रिंट के हिसाब से आपको 30 marks के objective आने हैं exam में उसके इसाफ से मैंने ये vocabulary section तयार किया है, जिससे आप objective question answer बहुत अच्छे से याद कर सकते हैं, चूकि ये जो vocabulary है, ये आपके lessons के बीच से ही दी गई है और मैं चाहूंगी कि इसको पहने आप lesson समझें और उसके बाद इस vocabulary को हल करें तो चलिए बच्छों शुरू करते हैं, vocabulary part 1, इसको हम दे देते हैं, part 1, बहुत ही सरल है और आपको बहुत अच्छे से याद हो जाएंगे और exam की दृष्टी से ये बहुत important भी है, चलिए बच्छों शुरू करते हैं complete the statement choosing the correct option, the boy made up his mind that he would survive, not start the fire again, leave the school, change the doctor ये है अपना the power of determination से और उसमें है कि वो बच्छा जब जल जाता है तो वो क्या करता है अपने mind को, set करता है कि he would survive, वो जिंदा बचेगा तो सही answer क्या हो जाएगा, the boy made up his mind that he would survive, साथ में बोलिये मेरे ताकि आपको बहुत अच्छे से याद होता जाए, second question देखें, the boy used to work out in his yard because he wanted, जो लड़का था जो जल चुका था वो बहुत जादा याड में जाकर के बाहर प्रेक्टिस करता था, work out करता था, क्यों? he wanted to develop life in his lifeless legs, to climb a hill, to take part in a wrestling competition, to strengthen his arm muscles वो बच्चा क्या चाहता था, इसके पैर क्या हो गयते है, lifeless हो गयते, to develop his life in his lifeless legs, उसके जीवन बीजी पैरों में जीवन चाहता था, next question देखें, बच्चों, the thing that helped the body to develop the ability to run was, उस बच्चे के अंदर वो चीज जो इसको दोड़ने के लिए जो चीज़े आवश्यक थी, वो क्या कुन सी चीज़ें थी, daily massage, iron persistence, resolute determination, all of these, इसमें सही, चारों चीज़े, all of these, सभी चीज़े जरुएत थी, daily massage, उसकी daily प्राता मालिश होती थी, iron persistence, उसकी लोग जैती, धर निश्चैता, resolute determination, मतला आप अराजे, निश्चैस, चमता जो थी, उस सब ने उसको दोड़ने लाइक बना दिया था, smile is weed, यहाँ पर उस बच्चे का नाम बताईए, जिसने दुनिया के सबसे तेज धावकों में से एक हो गया, जबकि वो कैसा था, disabled था, यहाँ पर नाम है, Pettis Empress, Dr. Glenn Cunningham, Ben Johnson, Diago Maradona, यहाँ पर जो बच्चा था, जो जल चुका था, disabled boy था, उसका नाम था, Dr. Glenn Cunningham was the boy, जिसकी resolute determination उसको दोड़ने लाइक विश्व का धावक बनाया, अब हम चलते हैं, Exercise No. 2, अब देखते हैं, Exercise No. 2, Give one word for the following expressions, बतलब दिये गए इसके लिए एक शब्द लिखना है हमको, A room for one or more, prisoners in a prison, or Police Station, बतलब पोलिस स्टेशन में और जेलों में एक ऐसा कमरा जहां पर कैदियों को रखा जाता है, उसको क्या कहते हैं, वन वर्ड में अगर हम कहें, तो Cell, C-E-L-L, Cell, जहां पर कैदियों को रखा जाता है, पिजन में उसको सेल याने कमरा कहा जाता है, पोटरी इसको कहते है, the act of killing somebody especially as legal punishment, एक कानूनी कारवाई के दौरान किसी वेक्टी को मारना, जान से मार देना, ऐसे act को क्या कहते है, execute, E-X-E-C-U-T-E, execute, फिर से बोलू, the act of killing somebody especially as legal punishment, that is, execute, E-X-E-C-U-T-E, फ़र देखो, a person who suffers very much or is killed because of their religious political beliefs, एक किसी वेक्टी को बहुत जादा यातनाय दी जाए, या फिर इसको मार डाला जाए, क्योंकि वो धार्मिक रूप से, या राजमीतिक रूप से विश्वास के दौरान इतना जादा समर्पित रहे, तो उसके दौरान य याने शहीद, M-A-R-T-Y-R, शहीद हो जाना उस बेप्टी को, चौथा देखो, a word or phrase that is easy to remember, used by politicians, advertisers, etc. in order to attract people's attention, एक कोई ऐसा शब्द या कोई ऐसा फ्रेज या शब्दों का संग्रा है, जिसको हमा सानी से याद रख सकें, जो की अधिकतर राज में ताउं द्वारा, और विग्यापन करतां द्वारा निकाला जाता है, जिससे कि लोगों का ध्यान वहाँ जा सके, उसको क्या कहते हैं, स्लोगन, नारे, नारे क्या होते, स्लोगन क्या होते, easily याद रहते हैं, लोगन को याद रखते हैं, तो स्लोगन आरे यहां स्लोगन का उस्पहल है, S-L-O-G- आप सही शब्द को भरिये राजगुरु और सुखदेव ने मना कर दिया किस चीज के लिए गो टू दा गैलोज गैट देयर फेसे कवर्ड दी हैंग दी हैंग तो कम आउट आप देर सेल्स तो राजगुरु और सुखदेव ने मना कर दिया थे कि उनका ना ढखा जाए यहां पर आंसर है get their faces covered तो राजगुरु और सुखदेव ने मना किया था get their faces covered याने उनके चहरे ना ढखे जाए सेकेंड देखो भगत सिंग् प्रू Tahir // भगत सिंग ने मजिस्टेव रही हैंपाांशी देते हुए तीसरा देखो the British took the dead bodies of the revolutionaries to the bank of the river जो Britishers थे उन्होंने जो dead bodies तीनों शहीदों की थी वो कौन सी नदी की किनारे ले रहे आंसर देखो सुतलज गंगा यमना नर्मदा तो सही आंसर है सुतलज नदी की किनारे चौथा by offering his supreme sacrifice to his motherland भगत सिंग become a symbol of अपनी देश भक्ती अपनी मात्र भूमी के प्रती इतना ज्यादा स्याग और समर्पन के कारण भगत सिंग क्या बन गए थे एक्सराइज नमबर त्री देखें चूज दा करेक्ट मीनिंग आप दा फॉलोइंग वर्प्राम दा गिवन अल्टरनेटिव प्रॉल प्रॉल का आर्थ क्या होगा रंड तू मूब स्लोली यह जंप रॉल यहां दीर धीर करके मूब स्लोली यहांसर आएक है क्रॉल तू पर्षमिंग का क्या मतलब होता है फुट्पाथ पैविलीन जेब्र क्रोश्चिraktion ता मतलब होता है फूट्पाथ यहांसर क्या क्या करेंकर एंगे टीक करेंगेगे खिएτι श्नीज क्या है बृट बैल्च, sudden and noisy release, air through nose, नियदे छीक ना तो उसका सही answer है, sudden and noisy release, air through nose, अठार, एकदम से अचानक से, नाक के माध्यम से, बहुत सारी air बाहर जाए, इसको sneeze बोलते, छीक नारे इसको बोलते, मैलिस, wish to harm others, wish to help others, wish to play together, मेल इसका मीनिंग है दूसरे को नुक्सा जाने का काम करना स्टर का मतलब है स्केटर शेटर कोलेक्ट यहां पर सही मीनिंग है स्टर रेक्स देखते हैं एक्सराइज नमबर फोर फिल इन दो ब्लैंक स्टेशिज भाई यूसिंग द वर्ड कमिंग इन द टेक्स इन दो में से किसी एक सही पर टिक करना है इस यहां सही आंसर आएगा रिजरस ट्रैक्टिस इस गेव आ मैसे बैस्ट और कॉंफिडेंस तो इस गेव आमैसे बूस्ट किसी के भी आत्मश्वात को बढ़ाने के लिए बूस्ट बोलते हैं करना यहां पर आई विल नेवर अगेंग प्रीज़ प्रीज़ नहीं करूंगा चौर्था देखो इवन रिमार्क्स फ्रॉम्ट टीममेट्स ओन्ली मेंड हर मोर रिजुल्यूट तो स्नाइट इवन दस्नाइट रिमार्क यहने एक व्यंग बानों वाले जो बान उसको कर अपने टीम में टीम के सहयोगी साथियों से मिलें जिसके कारण वो आगे बढ़ पाई एक्सराइज नमबर फाइब डी टी डी एंड पी स्टेंड फॉर डायक्टरेट और टेक्निकल डेवलप्मेंट एंड प्रोडक्शन सच आइटम आर नोन एज अब्रिविएशन जब भी हम कि कि चोटे-चोटे उसमें पॉइंक करके लिए डी टी डी पी या किसी पॉलिटिकल पाईटी के नाम को भी शाट फॉर्म में लिखते हैं कि सुषप में उनको कहते अब्रिविएशन में कर लिस्ट ठीग अभ्रिवेशन लोन तू यू तीन अब्रिवीएशन जोग को मालम ह को बनाना है जैसे हम सब्सक्राइब का इंडिया एएएफ आई एएफ है आपने बनाया यहां पर यहां पर सी ओ वारी नेशनल गैडट्क और यहां जाएगा एन सीसी कम लिग दिया NCC फिर है पब्लिक वर्क्स डिपार्टमेंट तो हम इसके इनिशियल ले ले लेंगे P W D P W D State Bank of India S B I denoted हो जाए ना State Bank of India यह है abbreviation जो आपको आएंगे करने के लिए अब देखें हम exercise number 6 give one word substitute for the following expression the first letter is given as clue एक शब्द में हमको substitute करना है इन सारे expressions को पहला है a child whose parents are dead एक ऐसा बच्चा जिसके माता पिता मर चुके है उसको क्या कहेंगे अनाथ अनाथ को इंग्लिश में कहेंगे और्फन O-R-P-H-A-N दूसरा देखो the feeling of having lost all hope ऐसे में पूरी तरह से निराश होनी की जो feeling उसको क्या कहेंगे despair D-E-S-B-A-I-R तीसरा देखो to take away something quickly from a person specially by force किसी व्यक्ती से बहुत तेजी से किसी चीज को छुडाना धक्का या बल को अप्रयोग करते हुए तो उसका इस a snatch S-N-A-T-C-H जैसे चैन महीलाओं की छुडा ली जाती ने चैन स्नेचिंग बैट वर्ड इस उसी से जुड़ा स्नेच स्नेच जपत्ता हमारे के छीनना पॉर्सफुली किसी चीज को छीनना चौथा तो कंटीन्यू तो कॉस प्रॉब्लम फॉर समवन फॉर लांग टाइम किसी को लगातार कॉस करना प्रॉब्लम देना को क्या कहेंगे हॉंट ह-a-u-n-t हॉंट एक ऐसी थी जिसको हम एज़ेल्री बनाके पहने क्या कहेंगे आभूशन उसको कहेंगे और नामेंट ओ-r-n-a-m-e-n-t और नमेंट याने आभूशन तो बच्चों यह थे आपके बहुत इंपॉर्टेंट यह थे इसा नहीं है कि यह कोई फिलिंदा ब्लैंक्स में आया है तो मल्टिपल च्वाइस में नहीं जाएगा आपको पर्टिकुलर उससे रिलेटिड आंसर जरूर बहुत अच्छे से याद करके रखना है थैंकिए बच्चे